अथ श्रीगरुडपुराणे द्विपञ्चाशदुत्तरशततमोऽध्यायः। धन्वन्तरिरुवाच। अथातो यक्ष्मरोगस्य निदानं प्रवदाम्यहम्। अनेकरोगानुगतो बहुरोगपुरोगमः। राजयक्ष्माक्षयः शोषो रोगराडिति कथ्यते। नक्षत्राणां द्विजानां च राज्ञो भूद्यदयं पुरा। यच्च राजा च यक्ष्मा च राजयक्ष्मा ततो मतः। देहौषधक्षयकृतेः क्षयस्तत्सम्भवाच्च सः। रसादिशोषणाच्छोषो रोगराडिति राजवत्। साहसं वेगसंरोधः शुक्रौजः स्नेहसंक्षयः। अन्नपानविधित्यागश्चत्वारस्तस्य हेतवः। तैरुदीर्णोऽनिलः पित्तं व्यर्थं चोदीर्य सर्वतः। शरीरसन्धिमाविश्य ताः शिराः प्रतिपीडयन्। मुखानि स्रोतसां रुद्ध्वा तथैवातिविसृज्य वा। मध्यमूर्ध्वमधस्तिर्यग् व्यथां सञ्जनयेद्धृदः। रूपं भविष्यतस्तस्य प्रतिश्यायो भृशं ज्वरः। प्रसेको मुखमाधुर्यं मार्दवं वह्नि देहयोः। लौल्यभावोन्नपानादौ शुचावशुचिवीक्षणम्। मक्षिकातृणकेशादिपातः प्रायोन्नपानयोः। हृल्लासश्छर्दिररुचि रश्नातेऽपि बलक्षयः। पाण्योरुवक्षः पादास्य कुक्ष्यक्ष्णोरतिशुक्लता। बाह्वोः प्रतोदो जिह्वायाः काये वैभत्स्य दर्शनम्। स्त्रीमद्यमांसप्रियता घृणिता मूर्ध्वगुण्ठनम्। नखकेशास्थिवृद्धिश्च स्वप्ने चाभिभवो भवेत्। पतनं कृकलासाहि कपिश्वापदपक्षिभिः। केशास्थि तुष भस्मादि तरौ समधिरोहणम्। शून्यानां ग्रामदेशानां दर्शनं शुष्यतोऽम्भसः। ज्योतिर्दिवि दवाग्नीनां ज्वलतां च महीरुहाम्। पीनसश्वासकासं च स्वरमूर्ध्वरुचो रुचिः।
ऊर्ध्वनिःश्वाससंशोषा बधश्छर्दिश्च कोष्ठगे। स्थिते पार्श्वे च ऋग्बोधे सन्धिस्थे भवति ज्वरः। रूपाण्यैकादशैतानि जायन्ते राजयक्ष्मणः। तेषामुपद्रवान् विद्यात् कण्ठध्वंसकरीरुजाः। जृम्भाङ्गमर्दनिष्ठीव वह्निमान्द्यास्य पूतिता। तत्र वाताच्छिरः पार्श्वशूलनं साङ्गमर्दनं कण्ठरोधः स्वरभ्रंशः पित्तात् पादांसपाणिषु। दाहोऽतिसारो श्रिक्छर्दिर्मुखगन्धो ज्वरो मदः कफादरोचकश्छर्दिकासा अर्धाङ्गगौरवम्। प्रसेकः पीनसः श्वासः स्वरभेदोऽल्पबन्हिता। दोषैर्मन्दानलत्वेन शोथलेप कफोल्वणैः। श्रोतो मुखेषु रुद्धेषु धातुषु स्वल्पकेषु च विदाहो मनसः स्थाने भवन्त्यन्यैरुपद्रवाः। पच्यते कोष्ठ एवान्नमम्लयुक्तैरसैर्युतम्। प्रायोऽस्य क्षयभागानां नैवान्नं चाङ्गपुष्टये। रसो ह्यस्य न रक्ताय मांसाय कुरुते तु तत्। उपष्टब्धः समन्ताच्च केवलं वर्तते क्षयी। लिङ्गेष्वल्पेष्वतिक्षीणं व्याधौ षट्कर्णक्षयं वर्जयेत् साधयेदेव सर्वेष्वपि ततोऽन्यथा। दोषैर्व्यस्तैः समस्तैश्च क्षयात् सर्वस्य मेदसः। स्वरभेदो भवेत्तस्य क्षामो रूक्षश्चलः स्वरः। शुकवर्णाभकण्ठत्वं स्निग्धोष्णोपशमो निलात्। पित्तात्तालुगले दाहः शोषो भवति सन्ततम्। लिम्पन्निव कफैः कण्ठं मुखं घुरुघुरायते। स्वयं विरुद्धैः सर्वैस्तु सर्वलिङ्गैः क्षयो भवेत्। धूमायतीव चात्यर्थ मुदेति श्लेष्मलक्षणम्। कृच्छ्रसाध्याः क्षयाश्चात्र सर्वैरल्पञ्च वर्जयेत्। इति श्रीगारुडे महापुराणे पूर्वखण्डे प्रथमांशाख्ये आचारकाण्डे यक्ष्मनिदानं नाम द्विपञ्चाशदुत्तरशततमोऽध्यायः। अथ त्रिपञ्चाशदुत्तरशततमोऽध्यायः। धन्वन्तरिरुवाच। अरोचकनिदानन्ते वक्ष्येऽहं शुश्रुताधुना। अरोचको भवेद्दोषैर्जिह्वा हृदयसंश्रयैः। सन्निपातेन मनसः सन्तापेन च पञ्चमः। कषायतिक्तमधुरं वातादिषु मुखं क्रमात्। सर्वं वीतरसं शोक क्रोधादिषु यथा मनः। छर्दिदोषैः पृथक् सर्वैर्दुष्टरण्यैश्च पञ्चमः। उदानोऽधिकृतान् दोषान् सर्वं सन्ध्यर्हमस्यति। आशु क्लेशोऽस्य लावण्य प्रसेकारुचयः क्रमात्। नाभिपृष्ठं रुजत्याशु पार्श्वे चाहारमुत्क्षिपेत्। ततो विच्छिन्नमल्पाल्पकषायं फेनिलं वमेत्। शब्दोद्गारयुतः कृच्छ्रमनुकृच्छ्रेण वेगवत्। काशास्य शोषकं वातात् स्वरपीडा समन्वितम्। पित्तात् क्षारोदकनिभं धूम्रं हरितपीतकं साश्रिगम्लं कटुतिक्तं तृण्मूर्च्छादाहपाकवत्। कफात् स्निग्धं घनं पीतं श्लेष्मतस्तु समाक्षिकम्। मधुरं लवणं भूरि प्रसक्तं लोमहर्षणम्। मखश्वयथु माधुर्यो तन्द्रा हृल्लासकाशवान् सर्वैर्लिङ्गैः समापन्नस्त्याज्यो भवति सर्वथा। सर्वं यस्य च विद्विष्टं दर्शनश्रवणादिभिः वातादिनैव सङ्क्रुद्धो कृमिदुष्टान्न जेगदे। शूलबेपथुहृल्लासो विशेषात् क्रमिजे भवेत्। इति श्रीगारुडे महापुराणे पूर्वखण्डे प्रथमांशाख्ये आचारकाण्डे रोचकनिदानं नाम त्रिपञ्चाशदुत्तरशततमोऽध्यायः। अब एक सौ बावनवें अध्याय में यक्ष्मा रोग का निदान बताते हैं।
धन्वंतरी जी ने कहा, अब यक्ष्मा रोग निदान कहता हूँ। यह रोग अनेक रोगों के बाद होता है तथा यह उत्पन्न होकर अनेक रोगों को जन्म देता है। राजयक्ष्मा, क्षय, शोष तथा रोगराज यक्ष्मा रोग के ही वाचक शब्द हैं। यह रोग पूर्व काल में आकाश, द्विजों तथा नक्षत्रों के राजा चंद्रमा को हुआ था। राजा को होने के कारण इसे राजयक्ष्मा कहते हैं। इस रोग की उत्पत्ति के कारण देह तथा औषधि का क्षय हो जाता है, इसलिए इसे क्षय कहते हैं। यह देह के रसों का शोषक रोग होने के कारण इसको शोष कहा जाता है। यह सभी रोगों में प्रधान है, अतः इसे रोगराज कहते हैं। सभी साहस कार्य, मलमूत्र वेग को रोकना, शुक्र बल तथा शरीरगत स्नेह, क्षय तथा नियम की अवहेलना, इन चार कार्यों से यह रोग उत्पन्न होता है। इन कारणों से वायु प्रकुपित होकर पित्त एवं कफ को सर्वत्र व्याप्त करके शरीर की संधियों में प्रवेश करा के शिराओं को पीड़ित तथा शारीरिक स्रोतों को बंद अथवा फैला देता है तथा शरीर के ऊर्ध्व अध तथा पार्श्व में पीड़ा को उत्पन्न करता है। इस रोग के आगमन के पहले अत्यंत ज्वर, मूत्रस्राव, मुख में मधुरता, अग्नि तथा शरीरगत मृदुता, अन्नपानादि की स्पृहा, पवित्र वस्तु को भी अपवित्र समझना, ये लक्षण व्यक्त होते हैं। रोगी को प्रतीत होता है मानो अन्नपानादि में मक्खी, केश, तृणादि पड़ गए हैं। श्वास, सर्दी, भोजन में अरुचि, स्नान के पहले बलक्षय, हाथ, ऊरु, वक्ष, पैर, मुख, कोख तथा नेत्र में शुक्ल वर्ण द्योतित होना, यह राजयक्ष्मा रोग का उपद्रव रूप है। दोनों बाहु तथा जीभ में वेदना, शरीर से घृणा लगना, स्त्री मद्य मांस की इच्छा, सिर घूमना भी राजयक्ष्मा का विशेष लक्षण है। केश, अस्थि तथा नख की वृद्धि तथा शयन काल में अनेक विकृतियां परिलक्षित होती हैं। रोगी इनसे अभिभूत हो जाता है। उसे लगता है कि वह किसी ऊंची जगह से गिरा है। वह स्वप्न में गिरगिट, सांप, बंदर, मांसाहारी पशु, पक्षी, केश, हड्डी, औषधि तथा भस्म देखता है। वृक्ष के ऊपर चढ़ना, ग्राम तथा देश की शून्यता, अर्थात वे जनहीन लगे ऐसे, जल से रहित शुष्क आकाशस्थ पदार्थों की ज्योति, दावाग्नि में जलते हुए वृक्ष, यह सब यक्ष्मा रोगी के स्वप्न में आते हैं। पीनस, श्वास, काश, स्वरभंग, शिरपीड़ा, अरुचि, ऊर्ध्वश्वास, बमन, शरीर की शुष्कता, पार्श्व संधियों में दर्द, ज्वर, ये ग्यारह उपसर्ग यक्ष्मा में होते हैं। इस रोग में कंठ में ऐसी वेदना होती है जिसमें लगता है मानो कंठ फट जाएगा। जमाई, अंगमर्दन, थूकना, अग्नि की मंदता तथा मुख की दुर्गंध होती है। बातज राजयक्ष्मा में सिर पीड़ा, पार्श्वों में पीड़ा, अंगों में मरोड़, कंठरोध, स्वरभंग आदि लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं। पित्त से उत्पन्न राजयक्ष्मा रोग में पैर, कंधा तथा हथेली में दाह, अतिसार रोग, रक्तबमन, मुख से दुर्गंध, ज्वर तथा मत्तता के लक्षण व्यक्त होते हैं। कफ जनित राजयक्ष्मा में अरुचि, सर्दी, काश, आधे अंगों में शुष्कता, मुखश्राव, पीनस, श्वास, स्वरभंग, अग्नि की मंदता, ये लक्षण व्यक्त होते हैं। इस रोग में वायु, पित्त, कफ कुपित होकर अग्निमांद्य तथा शोथ उत्पन्न करते हैं। कफ की अमित प्रबलता की वजह से लगता है कि मुख में कुछ लेप लगा है। इस रोग के कारण रस रक्तवाहक स्रोत स्रोतों का मुख बंद हो जाता है। धातु लाघववशात हृदय में जलन आदि अनेक उपद्रव होते हैं और बारंबार बमन तथा हिचकी होती है। इस रोग में पक्वाशय में अम्लमय रस जन्म लेता है। उससे अन्नपाक होने के कारण सर्वदा शरीर ताप की हानि होती है। खाद्य का परिपाक अब शरीर पुष्ट नहीं कर पाता। यक्ष्मा रोगी का खाया अन्न रक्त मांस उत्पन्न नहीं कर सकता, फलतः शरीर वृद्धिंगत नहीं होता, केवल उसका क्षय ही होता है। यक्ष्मा में जब सब कुछ व्यक्त होता है उस समय यदि रोगी के अंग क्षीण हो तथा इंद्रियां विकल हो जाएं, तब उस रोगी की चिकित्सा त्याग दे। जब तक संपूर्ण लक्षण व्यक्त न हो, रोगी बली हो, उसकी इंद्रियां सतेज हो, तभी तक उसकी चिकित्सा साध्य मानी जाएगी। उक्त रोग में जब दोष अलग से अथवा एक साथ व्यक्त हों, तब सभी में मेदक्षय होने के कारण स्वरभेद, स्वर में क्षीणता तथा रुक्षता होती है। बातज राजयक्ष्मा में रोगी का कंठ शुकशिम्बी की तरह कर्कश हो जाता है।
शरीर की स्निग्धता तथा उष्णता का लोप हो जाता है। पित्त जनित राजयक्ष्मा में तालु एवं गले में दाह तथा शोष होता है। कफज राजयक्ष्मा में रोगी को कंठ तथा मुख लेप चढ़ा सा अनुभूत होता है। कंठ से सदा घरघराहट की आवाज़ होती है। इस रोग में रोगी अपथ्य सेवन करने लगता है, लेकिन अविलंब सभी लक्षण व्यक्त होने लगते हैं। उक्त रोग में रोगी की आँखों के सामने धूम जैसा अनुभव होता है। श्लेष्मा के लक्षण लक्षण भी व्यक्त होते हैं। यह रोग कठिनाई से साध्य होता, हो पाता है। यदि ये सभी लक्षण कुछ कुछ भी व्यक्त हों, तब वैद्य ऐसे रोगी की चिकित्सा त्याग दे। एक सौ बावनवा अध्याय समाप्त। अब एक सौ तिरपनवें अध्याय में अरोचक निदान का वर्णन करते हैं। धन्वंतरी ने कहा, हे सुश्रुत, अब अरोचक निदान श्रवण करो। बात पित्तादि दोष जिह्वा तथा हृदय का आश्रय लेकर अरोचक रोग उत्पन्न करते हैं। यह पाँच तरह का कहा गया है, जैसे बातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज तथा मन संतापज। बातज अरोचक व्याधि में रोगी के मुख का स्वाद कषाय, पित्तज में तिक्त, कफज में मधुर रहता है। इस रोग में रोगी किसी खाद्य के यथार्थ आस्वाद का अनुभव नहीं कर पाता। जैसे व्यक्ति शोक तथा क्रोध की स्थिति में अस्थिर हो जाता है, वैसे ही इस रोग में सभी द्रव्य रोगी के लिए ग्रहणीय नहीं रह जाते। यह रोग पाँच प्रकार का वर्णित है, यथा छर्दिज, वातज, पित्तज, कफज तथा सन्निपातज। उदान वायु दूषित होकर सभी प्रकार के दोष उत्पन्न करती है। इससे रोगी को हठात क्लेश होता है। मुख का स्वाद लवणाक्त हो जाता है। मुख से श्राव होना तथा अरुचि होना प्रारंभ होता है। इसमें सहसा नाभि एवं पीठ में दर्द होने लगता है। भोजन किया हुआ द्रव्य पार्श्व में बिखर जाता है, जिससे रोगी को कषाय, फेनिल, तनिक तनिक बमन होने लगता है। वातज अरोचक रोग में अत्यंत कष्ट के साथ तथा शब्द के साथ उद्गार निकलता है। बमन भी कष्टपूर्ण तथा वेग युक्त होता है। खांसी, मुखशोष, स्वरभंग आदि उपद्रव भी होते हैं। पित्त जनित अरोचक रोग होने पर क्षार जल जैसा धूम्रवर्ण, हरित अथवा पीला रंग वाला, कटु तिक्त अथवा रक्त वाला अम्ल बमन होता है। तृष्णा, मूर्छा, दाह आदि उपद्रव होते हैं। कफज अरोचक रोग में स्निग्ध, घन, पीतवर्ण, मधुर अथवा लवण जैसी श्लेष्मा निकलती है।
इस रोग में अधिक मुखश्राव होता है तथा शरीर में रोमांच हो जाता है। इस रोग में मुखशोष, मुख में मधुर स्वाद होना, तंद्रा, थूक, कास आदि उपद्रव होते हैं। जब यह रोग सभी लक्षणों वाला हो जाता है, तब रोगी को कुछ भी अच्छा प्रतीत नहीं होता। मनोरंजन वाली सभा भी उसे विरक्ति पैदा करती है। दर्शन श्रवणादि में भी उससे प्रसन्नता तथा संतोष नहीं होता। यह रोग बातादि से और बढ़ जाता है। कृमि तथा दूषित अन्न सेवन से अरोचक रोग में शूल, कपकपी, हृल्लास आदि उपद्रव होने लगते हैं। एक सौ तिरपनवा अध्याय समाप्त।